नमस्कार दोस्तों, क्रिकेट मैच के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। ipl 2021 अपने अंतिम चरण पर पहुंच चुकी है और बीसीसीआई ने ipl 2022 के mega auction को लेकर बहुत ही बड़े बड़े अपडेट्स रिलीज किए हैं, जैसे कि ipl 2022 का auction कितने तारीख को होगा, कौन से Venue पे होगा, प्लेयर्स को रिलीज और रिटर्न करने के रूल्स क्या होंगे और साथ ही RTM Card के रूल्स क्या होंगे और साथ ही हर एक टीम ओनर के पास कितने पैसे होंगे प्लेयर्स को खरीदने के लिए। ये सारे ही अपडेट्स का आज मैं खुलासा करने वाला हूँ, तो आपसे मेरी गुजारिश रहेगी कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और गाइस, अगर आप ipl 2021 के प्रेडिक्शंस को जानना चाहते हो, वो भी पूरे 100% एक्यूरेसी के साथ, तो आप predict eight dot com से कांटेक्ट कर सकते हो। उनका टेलीग्राम और वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो सबसे पहला अपडेट जो है वो रिलीज और रिटर्न प्लेयर्स को लेकर है। तो बीसीसीआई के नियमों के अनुसार हर एक टीम को लगभग 95% प्लेयर्स को रिलीज करना होगा और साथ ही हर एक टीम ज्यादा से ज्यादा बस चार ही प्लेयर्स को रिटर्न कर सकती है, जिसमें से मोस्ट प्रोबेबली हर एक टीम ipl auction के पहले तीन प्लेयर्स को रिटर्न कर पाएगी और एक प्लेयर को उन्हें RTM Card के थ्रू रिटर्न करना होगा। जी हाँ दोस्तों, बीसीसीआई ने कंफर्म कर दिया है कि हर एक टीम RTM Card के थ्रू बस एक ही प्लेयर को परचेज कर पाएगी, पर हो सकता है कि टीमों के रिक्वेस्ट के बाद उन्हें दो RTM Card मिल सकता है। अब दूसरी अपडेट ये है कि mega auction कितने तारीख को होगा और कौन से Venue पे होगा। तो जो अपडेट हमारे पास निकल कर आ रही है उसके मुताबिक बीसीसीआई ने ipl 2022 के mega auction को लेकर दो तारीख फिक्स किए हैं। तो पहला तारीख जो है वो है 28 और 29 नवंबर का और दूसरा तारीख जो है वो है 22 और 23 दिसंबर का। और हम अगर Venue की बात करें तो वो है होटल मेरियट मुंबई। और अगर समय की बात करें तो वो सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक होगा। अब तीसरे और सबसे बड़े अपडेट की बात करें तो वो ये है कि हर एक टीम ओनर्स के पास कितने पैसे होंगे अपने टीम के लिए प्लेयर्स को खरीदने के लिए। तो बीसीसीआई ने कंफर्म कर दिया है कि हर एक टीम के पास प्लेयर्स को खरीदने के लिए ज्यादा से ज्यादा 90 करोड़ होंगे। जी हाँ दोस्तों, 90 करोड़ जो कि हर एक टीम ज्यादा से ज्यादा खर्च कर सकती है अपने टीम में प्लेयर्स को खरीदने के लिए। अब हम अगर अपने आखिरी अपडेट की बात करें तो वो ये है कि ipl 2022 के mega auction में कितने प्लेयर्स हिस्सा ले सकते हैं। तो बीसीसीआई ने कंफर्म कर दिया है कि इन टोटल 1100 प्लेयर्स mega auction में हिस्सा ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, हर एक टीम ओनर्स के पास 1100 प्लेयर्स के ऑप्शंस होंगे अपने 25 प्लेयर्स के स्क्वाड को पूरा करने के लिए। हर एक टीम मैक्सिमम 8 विदेशी प्लेयर्स को खरीद सकती है। तो गाइस, यही था ipl 2022 के mega auction को लेकर बहुत ही बड़े बड़े अपडेट्स। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।